बरवरी परजाती की बक्री किसानों के लिए फैदमें सावित हो रही है बड़ी बाती है कि इसे चराने का जंजट नहीं है और इस पर डेली का 6-7 रुपया खड़ चाता है एक बक्री साल में 10 अजार तक आमदन देती है चराने का जंजट नहीं होने से इसे सहर के छटों पे भी पाला जा सकता है इसकी आन खुबिया है कि ये एक बार में 3-5 बच्चे देती है अगर कोई बेविसाईक रूप से बक्री पाला सुरू करना चाहता है तो बरबरी बक्री सबसे अच्छी नसल है जामनपूरी नसल 22-23 महिने में सिरोही 18 महिने में गाविन होती है वहीं बरबरी 11 महिने में बच्चे देने के लिए तयार हो जाती यस साल में 2 अबार या 2-3 बच्चे दे सकती है बरतमान समय में खत्म होते चारा गाह और चारे की समस्या को देखते हुए इसे रखा गया है बरबरी बक्री मध कद की होती है लेकिन इसका सरीर काफी गठीला होता है सरीर पर छोटे छोटे बाल होते हैं सरीर पसफेद रंग के साथ भूरे यसुनहरे रंग का धबा होता है इसकी नाक बहुत छोटी और कान खड़े रहुए होते हैं गर्म मैदान के इलाके में और इसके पहाड़ी के ठंडे इलाकों में भी इसे असानी से पाला जा सकता है इस पर जाती की मादा का वजन 25 से 30 किलो गराम तक होता है इसकी पर जनन छमता भी कापी अच्छी होती यह नसल की खासे अतिया है कि यह साल में दो बार बच्चे देती हैं और वो दो से पांच बच्चों के देती है जिससे इनकी संक्या अच्छी है यह बकरियां प्रती दिन एक किलो दूद देती हैं और गरम बरसा सरदी सवी तरह के वातावरन को वसानी से मेरा सकती है यह एक साल में एक बरबरी बकरी तयार करने के लिए 3,000 रुपे का खड़ चाता है और बाजार में इसकी किमत करीब 10,000 रुपे तक है थांक यू